देश में चल रहे किसान आंदोलन का बारा दिन हो चुकी है फिर भी भारतिय जनता पाटिस सरकार आंदोलन कारी किसानों को जायज मांगों को अंदेखा करने से आंदोलन की चिंगारी पुरे देश में सुलग चुकी है वही किसान अपनी मांगों को लेकर कई दिनों से आंदोलन कर रहे है भारतिय जनता पाटिस सरकार किसानों की बातों को अंदेखा कर किसानों के साथ अन्याय कर रहे है कृशी मालों को हीम भाव नहीं मिलने से किसानों को कम भाव में अपनी फसल बेचनी पड़ रही है जिसे किसानों की लागत भी मिलना मुश्किल हो रहा है नए कानून में साटे बाजी को बड़ावा दिये जाने से बड़े उद्योग समुह फसल का भाव कीमत पर किसानों से खरीद कर खुद मुनाफ़ा कमाना चाहते है आवश्यक वस्तु विधेयक 2020, कुरुशी उत्पादन एवं वानिजर विधेयक 2020 इन विधायकों में किसानों की मूल भूत सुविधाव का समाधान नहीं होता उल्टा नीजी कमपनी की दया पर निर्भर होना पड़ेगा इसलिए ने कुरुशी कानून का विरोध पिछले कई दिनों से किसान रस्ते पर उतर कर इस विधेयक का विरोध कर रहे है विधेयक में आधार भूत कीमत का कही भी जिक्र नहीं किया गया तीनों विधायक की चर्चा ना करते हुए बहुमत की आधार पर पास किये गए जो गलत है कुरुशी मंडियों को इस विधायक के जरीये खत्म करना चाहती है वही प्राइवेट कंपनी कुरुशी बाजार समीतियों के बाहर अपना खुद का मार्केट शुरू कर किसानों की फसल कम कीमत पर खरीद कर किसानों को बरबाद करना चाहती है जो आज कुरुशी मंडिया शुरू है वो प्राइवेट कमपनी या शुरू होने से बन होने की संभावना जटाई चारी है आज सुबर से ही भारत बन का समर्थन कर किसान रस्ते पर उतर कर इस कानून का विरोध कर रहे है वही पारशिवनी नगर और आसपास के किसान पारशिवनी के शिवाजी चौक पर एकटा होकर नैकृशी विधयक कानून का विरोध कर आंदोलन में शामिल होए इस विधयक की वजह से किसानों की अधिकारों को रौनदा चारा है अधिकारों को हनन करने से किसान अपना हक मिले, किसान की फसल को उचित मूल्य मिले, किसानों की हित की बात हो, किसानों को मिनाफ़ा मिले इस विधयक में इस तरह की बाते नहीं होने से लगातार किसानों की तरस से विधयक का देश भर में विरोध किया जारा है पार्शियोनी शहर में प्रहार संगटना की और सी शिवाची चोक पर आंदोलन को देखती हुए पार्शियोनी पुलिस विभाग ने भारी पुलिस पंदोवस किया था NBCN News के लिए पार्शियोनी से रुपेश खंडारे की रिपोर्ट जर सरकार ने आमचे मागना मानने के लिए नहीं कि वा कुटे तरी चर्चे साथी मानले नहीं तर ये आंदोलन खुप तीवर हुईल आने पुर्ण भारत हे बंद हुईल असमी या बीड पारित केरी लेला है और शेतकर्यां चीक आपि यूसार अंदोलन स्फून है केंदर सरकार बील मागा जर गहत नहीं या मोऩंटे शेत्करीयां ची नुखस्न होना रहेत। असे आहे कि जैसे मंध्या बंन्द होनानी, या बाजर समिधा बंन्द होना रहेत। शेत्करी आपला माल तशाई मोलभावाने ही विकु शकत नहीं पहला आदी पसुन। तो त्याला त्याला माला किभम्ध अधि possiamo दोष पुत्या दोला का तुंद्रियी तो पुर्णपनि तो ओंटविश न थे खुले दिली अधिया प्रश्था मद मै। धे अब्ल अंधी शाचन आनी केण सरकार् जाथ करत नाहीं। थे खुले घुतर लाई। आठ डिसेम् बर ला देश अबबी संप़ बुकर ला होता त्या संप़ज पर्तिसजार पार्षिश फार्सु boug है स्था, पार्षिश फुर्णी पार्षिश फोड़ा सभाक झाले, जमने अप लितकु फिला, योग्य भाव मिलावा वा याशर है जितकरि ने बसले स्क्राबा बिसे न्यूज पार्शिनी